दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। haryana में विधानसभा चुनाव है। विधानसभा चुनाव घोषित हुआ 15 अगस्त के ठीक बाद, और विधानसभा चुनाव घोषित होते ही haryana के अंदर एक बात चल पड़ी। वो बात थी कि गठबंधन कौन-कौन से बनेंगे। congress के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा हों, कुमारी सैलजा हों और इनके साथ साथ रणदीप सुरजेवाला, तमाम नेता कहा करते थे कि congress अपने बूते पर haryana में चुनाव लड़ने में सक्षम है। इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन हुआ। उसके बाद में अभी हाल ही में गठबंधन ने और आकार लिया, वो बना दुष्यंत चौटाला और भीम आर्मी का। चर्चाएं चल पड़ी थी कि haryana में एक गठबंधन का और इंतजार है। इंतजार था उस गठबंधन का, और इंतजार शुरू यूं हुआ था कि उस गठबंधन के लिए एआईसीसी और congress की जो कमेटी है टिकट वितरण की, सीईसी की, उस कमेटी की बैठक में राहुल गांधी ने एक पैंतरा उछाला था। राहुल गांधी ने बैठे-बैठे कहा अपने congress के नेताओं से कि अगर आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन हो और या इसके साथ-साथ इंडिया गठबंधन की जो और अदर्स अलायंस पार्टियां हैं उनके साथ गठबंधन हो तो कैसा रहे। अब राहुल गांधी ने कहा तो उसके बाद सबको एक बार तो सांप सूंघ गया कि आखिर राहुल जी ने बोला क्या, राहुल गांधी की इसके पीछे सोच क्या रही होगी, राहुल गांधी ने क्या सोचा होगा कि इस गठबंधन को क्यों आकार दिया जाए, और वो भी तब जब congress के प्रदेश के नेता दमादम हैं। haryana congress के नेता कह रहे हैं कि हमें किसी की जरूरत ही नहीं है, लेकिन राहुल गांधी ने कह दिया तो उसके बाद में आनन फानन में कार्रवाई शुरू हो गई। संजय सिंह से लेकर और सुशील गुप्ता तक, यानी कि जो आम आदमी पार्टी के नेता हैं, और यहां congress के अजय माकन से लेकर के और दीपक बाबरिया तक, सबने स्वागत कर दिया कि राहुल गांधी जी ने जो कहा वह क्या कहा। लोगों को लगा कि यह गठबंधन आकार लेगा। राहुल गांधी ने इस गठबंधन को आकार देने के लिए, स्वरूप देने के लिए 4 सदस्यों की कमेटी भी बना दी और उस कमेटी के अंदर शामिल किया गया भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी को भी, चौधरी उदयभान को भी, दीपक बाबरिया को भी और केसी वेणुगोपाल को भी। 4 नेताओं की कमेटी बन गई। लगा कि जैसे अब जैसे शादी के शगुन के गीत होते हैं, मंगल गान जो होता है, सब में लगा कि शायद अब एक नया गठबंधन होगा, नई प्रेम सगाई होगी haryana के अंदर। वो वाली प्रेम सगाई दोबारा होगी जो लोकसभा चुनाव में टूट गई थी। प्रेम सगाई तो लोकसभा चुनाव में भी हुई थी haryana में। आम आदमी पार्टी और haryana के अंदर congress का गठबंधन हुआ था 9-1 पर। चुनाव होते ही, लोकसभा चुनाव का परिणाम आते ही आम आदमी पार्टी और congress के नेताओं ने जो बयान दिए थे वो सुनने लायक थे।
congress के तमाम नेताओं पर लांछन दो लांछन लगाए थे आम आदमी पार्टी के नेताओं ने, लेकिन शादी के जो गीत होते हैं, मंगल गीत होते हैं, विवाह के जो गीत होते हैं, इनका अलग ही क्रेज होता है। और जैसे ही इस नए प्रेम विवाह की बात राहुल गांधी ने रखी तो फिर चारों तरफ एक ही बात थी। कई दौर की बैठक हुई दीपक बाबरिया की और उनके साथ बैठक के अंदर बैठे आम आदमी पार्टी के जो सबसे स्मार्ट नेता हैं दीपक बाबरिया के साथ बैठकों के दौर शुरू हुए और दीपक बाबरिया के साथ जो बैठे आम आदमी पार्टी की तरफ से, वो आम आदमी पार्टी के जो स्मार्ट नेता हैं राघव चड्ढा, राघव चड्ढा और दीपक बाबरिया की बैठकें हुई। आप एक बार राघव चड्ढा की बात भी सुनिए, ये क्या बोला था उन्होंने कल।
अगर सर गठबंधन के ऊपर क्या बातें हुई, ऐसे खबर आ रही है?
मैं छोड़ देखिए, अभी बातचीत चल रही है, हम होपफुल हैं, हमें उम्मीद है कि ज़रूर देश हित में, राष्ट्र हित में, haryana के हित में गठबंधन होगा। हम सर, हर संभव प्रयास उस दिशा में कर रहे हैं। Thank you.
अभी जो देरी हो रही, देरी होने की वजह क्या हो?
भाई चर्चाएं चल रही हैं, अब इस पे बॉल बाय बॉल कमेंट्री नहीं हो सकती है, बट उम्मीद है, उम्मीद कायम है। Thank you.
तो राघव चड्ढा कह रहे थे कि उम्मीद है, आशाएं हैं, उल्लास हैं, और उन्होंने पता नहीं क्या शेरो शायरी तमाम की थी। लेकिन इन सब के बीच में मैं आपको बता दूं कि हमने तीन दिन पहले आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था, आप इस वीडियो को देख सकते हैं। मैंने इसमें बताया था कि राहुल गांधी का इंडिया गठबंधन का सपना ध्वस्त होगा, क्योंकि उसके पीछे एक बात थी, सीपीआई सीपीआईएम की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं था। समाजवादी पार्टी ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर दिया था कि हम तो haryana के अंदर इंडिया गठबंधन की तमाम पार्टियों को सपोर्ट करेंगे जो भाजपा को हराएगी। लेकिन जो बातें चलती रही कल की तीन सीटें समाजवादी पार्टी को, पांच सीटें, छह सीटें आम आदमी पार्टी को, ये वो तमाम चला। और हमने तो पहले ही बताया था कि गठबंधन नहीं होगा, राहुल गांधी का सपना साकार नहीं होगा। आज सुबह सुशील गुप्ता जो आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका बयान आ गया कि अगर शाम तक congress ने अगर अपना हमें सटीक सही जवाब नहीं दिया तो फिर हम इस बारे में आगे बात नहीं करेंगे। लेकिन आम आदमी पार्टी के नेताओं ने शाम तक का इंतजार नहीं किया। अभी तो दोपहर ढल रही थी कि आम आदमी पार्टी की 20 कैंडिडेट की लिस्ट आ गई। मैं आपको बताऊं वो 20 कैंडिडेट की लिस्ट कौन सी है। तो आम आदमी पार्टी ने जिन नेताओं को टिकट दिया उनमें नंबर एक पर नारायणगढ़ का नाम है, गुरपाल सिंह को टिकट दिया, लेकिन नारायणगढ़ में congress पहले ही अपना कैंडिडेट उतार चुकी है। कलायत में अनुराग ढांडा चुनाव लड़ेंगे आम आदमी पार्टी की तरफ से। पूंडरी में आम आदमी पार्टी ने टिकट दिया तो पूंडरी में भी congress पहले ही कैंडिडेट दे चुकी है। घरौंडा में टिकट दिया आम आदमी पार्टी ने जयपाल शर्मा को। असंध में टिकट दिया आम आदमी पार्टी ने अमनदीप जुंडला को, लेकिन असंध में शमशेर गोगी पहले से ही कैंडिडेट तय हैं congress के। समालखा में बिट्टू पहलवान को टिकट दिया है आम आदमी पार्टी ने, तो समालखा में धर्म सिंह छोकर का नाम पहले ही आ चुका है congress की तरफ से। उचाना कला में पवन फौजी का नाम दिया है आम आदमी पार्टी ने। उचाना कला से congress की तरफ से बृजेंद्र सिंह का नाम पहले ही तय है। डबवाली से कुलदीप गदराना का नाम दिया है। डबवाली से अमित सिहाग का नाम पहले आ चुका है। अगले नाम उन्होंने रानिया का दिया है, हैप्पी रानिया भिवानी का दिया है, महम का दिया है।
महम का चुनाव दिया है तो महम का भी कैंडिडेट पहले ही सामने आ चुके हैं। रोहतक का नाम दिया है विजेंद्र हुड्डा, रोहतक में पहले ही कैंडिडेट डिक्लेयर हो चुके हैं आम आदमी पार्टी के बीबी बत्रा। बहादुरगढ़ में कुलदीप चिकारा को टिकट दिया है, लेकिन congress तो राजेंद्र जून को पहले ही चुनाव मैदान में उतार चुकी है। बादली में रणबीर गुलिया कैंडिडेट होंगे, लेकिन बादली में तो congress के कुलदीप वत्स पहले से ही कैंडिडेट हैं। बेरी में सोनू अहलावत को टिकट दिया है आम आदमी पार्टी ने, तो बेरी में रघुवीर सिंह कादियान को congress पहले ही मैदान में ला चुकी हैं। अगर मैं अगली बात करूं तो महेंद्रगढ़ में मनीष यादव को टिकट दिया है आम आदमी पार्टी ने, तो महेंद्रगढ़ से तो राव दान सिंह अपना नामांकन भी कर चुके हैं। नारनौल से रविंदर मटरू को, बादशाहपुर से बीर सिंह सरपंच को टिकट दिया है आम आदमी पार्टी ने। बादशाहपुर में वर्धन यादव कैंडिडेट डिक्लेयर हैं congress के। सोना में धर्मेंद्र खटाना को टिकट दिया है और बल्लभगढ़ में रविंद्र फौजदार को टिकट दिया है। ये 20 टिकट आम आदमी पार्टी ने अपने 20 कैंडिडेट फाइनल किए और इन 20 में से लगभग 12-13 कैंडिडेट मैंने आपको बताए कि जिन पर congress उनको चुनाव मैदान में उतार चुकी है, उनमें से कई तो विधायक हैं। अब इसके बाद मान लीजिए कि इसके बाद जो गठबंधन की आस थी, गठबंधन की उम्मीद थी, या वो प्रेम की वो डोर जिसमें बांधने की कोशिश थी congress और आम आदमी पार्टी को राहुल बाबा की, वो प्रेम की डोर अब चटक गई, यानी कि अब ये गठबंधन नहीं होगा। haryana में आम आदमी पार्टी और congress आमने सामने होंगे। राजनीतिक लोग इसके कई मायने निकाल रहे हैं। राजनीतिक लोग कह रहे हैं कि इसका फायदा congress को होगा या इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को होगा, क्योंकि पॉलिटिकल लोगों के लिए सबसे बड़ी कैलकुलेशन ये होती है कि किसका प्रॉफिट किसका लॉस। जब इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन हुआ तो राजनीति के जो गणितज्ञ हैं, मैथमेटिक्स लगाते हैं, उन्होंने कहा कि ये जाट और जाटव की केमिस्ट्री congress के लिए नुकसानदेह होगी। उसके बाद अगला गठबंधन हुआ भीम आर्मी का और दुष्यंत चौटाला का, तब भी लोगों ने कहा कि ये भी जाट और जाटव के जो गठबंधन हुआ है ये भी congress के लिए है। अब आम आदमी पार्टी शहरों के अंदर नुकसान करेगी या गांव ग्रामीण इलाके में वोट लेगी, अब इस पर चर्चाएं शुरू है कि आम आदमी पार्टी किसका नुकसान करेगी। लेकिन यह जरूर है कि जो राहुल गांधी कह रहे थे कि एक संदेश जाना चाहिए कि इंडिया गठबंधन एक साथ है, वो संदेश आगे जाने से पहले ही धूमिल हो गया। आपको क्या लगता है अब जो गठबंधन अगर नहीं हुआ haryana के अंदर तो फिर चुनाव कैसा होगा? आपको क्या लगता है कि आम आदमी पार्टी अगर अकेले बूते चुनाव मैदान में उतरेगी, जिसने 20 तो कैंडिडेट डिक्लेयर कर दिए, कितनी सीटों पर आम आदमी चुनाव लड़ेगी? सभी 90 सीटों पर लड़ेगी या कुछ कम होंगे? और सबसे प्रमुख सवाल यह है कि यह गठबंधन होने या ना होने का कौन से राजनीतिक दल को फायदा होगा और किसको नुकसान होगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana. नमस्कार, धन्यवाद।